तो इस वीडियो के इंदर मैं एक्स्प्लेंट करूँगा बैटल थू दा हेवें सीजन 6 पार्ट 198 को अब अगर अपने लास पार्ट नहीं देगा तो लिंक डिस्क्रप्शन में और आई पैटर्म पे मिल जाएगा पिसले एपिस्प्शन में ने देगा था कि मिस्पैंग और साविन की बीच फाइट श्टार्ट हो गई थी और इसके रिजटर्ट को देखकर सभी लोग हैरान हो गई थे क्योंकि साविन इस फेट के अंदर जीच चुका था और तभी मिस्पैंग सेंस करती है कि साविन की अब इस पार्ट के सुरुवात में मिस फैंग काफी जादा हैरान हो गई थी वो अपने मन में कहती है इसके स्टोरिंग में तो बिलेड एसंस को होना चाहिए था दूसरी तरफ यह देखने के बाद फैंग जूंजे काफी खुस हो जाते हैं वो मिस फैंग की तरफ देखते कि वो यहाँ पर कुछ भी नहीं कर सकती दूसरी तरफ लिंग जूंजे मिस फैंग की तरफ देखते हुए उससे कुछ रिचारा करता है और उससे क्या आता है कि तुम्हें कुछ गरत फैमी हो गया हो इसलिए जल्दी से साविन के सामने जुक कर उससे माफी माँगो अब य कि बातों को सुनने के बाद साविन उसे माफ कर देता है वह उससे कहता है तुम मुझे हैं से जासकती हो कि अब साविन भी wybốn यह नहीं बढ़ाना चाहता था क्योंकि अगर साविन ने और भी ऐसा कुछ करने की कोश्ट किया तो तो साथ ऐसा हो सकता है कि बल्लड एसे एक्सपोज हो जाए, इसलिए सावेन उसे छोड़ देता है, दूसरी तरफ लिंग जुन जे इस बच्छे काफी खुश हो जाते हैं, वो अपने मन में कहाते हैं, इस लड़के को पहले यहां से जाने देते हैं, उसके बाद हम सोचेंगे आखिर इस लड़की के साथ क्या करना है, फिर लिंग जुन जे आँए आने के साथ ही कहते है, अब जबकि तुम जीट सुके हो तो तो तुम लाइटनिंग मॉमेंट टैक्निक और बाकी टैक्निकान का सकते हो पर मैं तुम्हें इतना बता दू कि तुम अपने इस टेक्निक को किसी और को नहीं सिखा सकते हैं क्योंकि हमारे क्लाइन का सीक्रेट टेक्निक में से एक है यह सब कहते हुए लिंग जुन जो इन्हें अपनी पूर्ट को एक्टिविट कर लिया था दूसरी तरह साओ मैं भी उसकी बात पूरी तरह से समझ चुका था इसलिए वो उससे कहाता है आप बिल्कुल बेफिकर हैं मैं इस टेक्निक को किसी और को नहीं सिखा हुँगा सिंसी प्टेगराम फैंक जुन जो देखते हैं वो आगे बढ़ते हुए लिंग जुन जो इससे कहते हैं अब ज समय से डिसकस करने के बादं फैंक जोंजे सभी से कहते हैं फिर हमें हैं से चलना चीए यह कहने के साथ वह सावन और बाकी लोगवी के साथ महां से जानी लगते हैं और कुछी समय के अंदर आरी नास से सभी लोग यहां से निकल चुके थे और आकरी में बत्यों थे वोई डिलाइटिंग पविलेंट के लोग, दूसरी तरफ लिंग जोंजे, मिस फैंग की तरफ देखते हैं, उससे कहते हैं, क्या तुम्हें पूरी तरह से यकिन है, कि साविन के बोरी के अंदर से, ब्लेड ऐसेंज को मैसुस किया था, अब अपनी मास्टर की बाद सुनने के बाद वो अपनी सर को हामेल आती है, और वो उससे कहाती है, मैं पूरी तरह से साविन के बोरी के अंदर से, हमारी क्लैन का ब्लेड ऐसेंज था, लेकिन मुझे ये बाद समझ में नहीं आ रही कि आखिर उसने अपनी बोरी के अंदर कहां पर उस चीज को छुपा लिया, अब इस सुनने के बाद लिंग जुझे के चेरे पे समयल आ चुका था, वो मिस फैंग के तरफ देखते हैं उससे कहता है, जाओ और तुम अपनी क्लैन को इसके बारे में इंफोर्म करो, कि साविन के पास ब्लेड ऐसेंज है, अब जो भी करना होगा, वो तुमारे क्लैन को लोग कर ये कहने के साथी उसके चेरे पे समयल आ चुका था, अब दूसरी तरफ हम साविन और बाकी लोगों को देखते हैं, जो के एक जगा पे आ चुके थे और अभी कैसा में अंधेरा भी हो चुका था, सीन सिप्ट को हम साविन को देखते हैं, साविन अपनी ग्रीन फिलेम को ए लेकिन दूसरी तरफ ये बात चुनने के बाद भी साविन रिपलाई नहीं देता, अब उसे ऐसा करता देख, फैंक जुन जे उससे कहा थे क्या थे क्या तो एक जगा साविन को देखते हैं, जो कि एक जगा साविन काड़ा हुआ था, और अभी किसमें साविन के सकन को लेकिने से ऐसा लग रहा था कि साविन काफी तकलीफ में है, लेकिन तभी फैंक जुन जे उन तिन्यों ब्लेड आइसस को देखने के बाद बहुत ज़्यादा है, वो अपने मन में कहते हैं, ये तो एक डॉजन का ब्लेड है, फिरू गहरी सास लेने के साथ ही साविन से कहत त्याद चा हुआ कि किसी को ने बहुत चला कि तुम्हारे पास ब्लेड आसस है, ठीकि अगर ब्लेड आससस सभी के सामने साविन लगता है कि छोथा ब्लड आइसेंस मेरे हभी वर्डी के साथ मर्ज हो रही है अगर ऐसी बात है तो मुझे जल से जल से जल उसे रिफाइन नहीं किया तो यह मेरे लिए काफी मुस्किल हो सकता है यह कहने के साथ ही सावन उस बीच से उतर के पहाड पर आ जाता है ताकि वो ब ब्लड आइसेंस फिनिक्स ट्रैपस है इसलिए इसके अंदर काफी पावर होती है और कोई आम इंसान इस ब्लड आइसेंस को अपनी बोडी का सथ मर्जं के तरफ देखने लगते है जहां पर उन दोनों को महसुत होता है कि सावन के अंदर से काफी मातरा में निकल रही है अब इसेच को देखते हैं फैंग जुन जे जल्दी से मूफ करते हुआँ पर एक सील्ड लगा दीते हैं ताकि कोई भी बलड ऐसंस को मैस्ज चुना कर सके तभी लिंग जी फैंग जुन जे से सवाल करता है क्या सावन अपनी बोडी के अंदर से इस बलड ऐसंस को बाहर नहीं निकाल सकता हैं अब लिंग जी की बात चुनने के बाद फैंग जुन जे कुछ सोचते हुए क्याते हैं इस बलड ऐसंस को निकालने का मैथर सिर्फ फिल् जाता है दूतरी तरफ फैंक जुन जी अपनी बातों को कंटीनियू करते हुए इसके अगर सावन ने इस ब्लेड एसंस की पाउर को समाल लिया तो उसकी पाफी बढ़ जाएगी फिर से फैंक जुन जे से सवाल करते हुए उससे कहता है कि ऐसा नहीं हो सकता कि हम सावन के किसी सावन को देखते हैं सावन अपने मन में कहता है इसकी वह से मेरी पावर में इंक्रीज हो रही है और मुझे काफी आराम से इस पावर को अपनी इन दर एंटर करना हुए क्योंकि अगर मैने लगाता यह उसकी मेरा बुड़ी ब्लास्ट हो जाए इसलिए मज़े जों भी करन यह अच्छी बात है कि अपने इस एनर्जी को काफी अच्छी से मेंटेन कर रखा है लेकिन इतना तो पक्का है सावन को भी कसमें काफी पेन हो रहोगा दू-तरी तरह हम सावन के चाहरे को देखते हैं जो कि भी पूरी तरह से रेड निसान से भर चुका था सावन अपने मन में कहाता है जैसे जैसे मैं इस बलड ऐसन्स को काफी बढ़ रहा है अपने मास्टेस से कहाती है लगता है सावन के साथ कुछ गलत हुआ है मिसमू की ये बात सुनते ही फैंक जुन जे कहते ही ये बिल्कुल सही है साविन के साथ कुछ गलत हुआ है ये कहने के साथ वो साविन की बोड़ी को स्कैन करने लगते हैं से आप परोने पता चलता है कि साविन की कुछ जमें के अंदर बोड़ी एक्स्पोलोड होने वाली है अब फैंक जुझे की बात सुनते ही दोनों काफी हैरान हो जाते हैं, तभी हम फैंक जुझे को देखते हैं जो किपनी जगा से डे से फिर होते हुए सावन के पास आशके थे, फैंक जुझे अपने मन में कहता है लगता है यह लड़का इस एनर्जी को समाल नहीं सकता है, इस फैंक जुझे अपने हैंड को रोक लेते हैं, फिर हो अपने हैंड को पीछे लेते हुए उससे कहते हैं, अगर सावन कुछ समय में ठीक नहीं हुआ तो मुझे इस मैटर में एंटरफेर कर नहीं होगा, यह कहने के साथ वो अपने पैर को पीछे ले लेते हैं, दूतरी तरह सावविन को देखते हैं, जो कि अपनी बोडी से लगाता राइनर्ज रीलीस करना था, और सावविन की पूरी बोडी में रेडरेड निसाना चुकी थी, जैसosa कि अगली पर सावविन की बोडी डिश्टोय हो जाएगी, अब ही देखने के साथ ही सभी लोग परिसान हो जाते हैं क्योंकि वो लोग कुछ भी करते हैं साविन के बीच में एंटरफेर नहीं करना चाहते थे लेकिन साविन के ऐसी सिटुमेशन को देखते हुए फैंक्स उज़े अपने मन में कहते हैं अगर कुछ समय ऐसा रहे तो मुझे इस मैंटर में एंटरफेर करना ही होगाई यह सोचने के साथ ही वो वेड़ करने लगते हैं लेकिन जब वो देखते हैं कि साविन की कंडिशन और भी बिगड़ रही है तो उनका सब्स तूट चुका था इसलिए ओक कहते हैं मुझे अब सावेन की मत कर नहीं होगी ये कहने के साथ हुए अपने हाथों में एनरजी को इकटा करने लगते हैं लेकिन तब ये किसी से इसको मैसुद करने के साथ ही काफी जदा हैरान हो जाते हैं और उन्होंने अपने हाथों को पीछे रख लिया था वो अपने मन में कहता है आखर ऐसा कैसे हो जाता है क्योंकि अब तक सावेन अपने आके खोल ली थी और उसके एक चिक के साथ उसके अंदर से एनरजी निकलने लगती है उसी समय सावेन अपने हैंट तिल को क्रेट करने लगता है और कुछी समय के अंदर उसके वोण सकते हैं क्योंकि यह विंग्स फिनिक्स टैप के फिनिक्स से बनावा था अभी इससे देखने के लिएप कर कोई बीच्री हो और अगली पर सावेन की बोड़ी हवा में फ्लोट करने लगती है जिससे देखने के बाद वह सभी कहते हैं उन्हों ने इस वक्त का एक्स लेकिन फिर भी सावेन ने इन ब्लड एसंस पे जीत हासिल करते हुए इनको सक्सपुली डिफाइन कर लिया और इस कारण से उसे भी काफी खुत हो गई थे अब दूसरी तरफ हम सावेन को देखते हैं जो कि यह भी तक काफी पेन में था उसकी विंक्स के एक्टिविट होती ह लेकिन मैंने साई समय पे इस बोन स्विंक को एक्टिविट करने के साथ इन सभी एनरजी को इसके अंदर डाल दिया यह कहने के साथ ही वो उसकी चेर पे स्माइला चुको था फिर उसने अपने आखी खोली अब दूसरी तरफ हम सावेन की बोड़ी के अंदर से दिखते हैं इस एनरजी को एक कज़िम करने के साथ ही, अब इसी स्कुंप च 하나 के साथ ही सावेन अपने मन में कहता है, आप इसकी वज़ते में डे ऊटनी स्पीर और भी इंक्रीज हो चुकी है, इसी सीर्व्रों में स्मुको दिखते हैं जो कि काफी एहरानी से सावेन के तरफ दिखते ह की आ रही है और उसका सीधा सीधा मतलब है कि सावएन के पास जो विंग्स है वो फिनिक्स टैप से विलूंग करती है दूसरी तरफ हम सावएन को देखते हैं जुकि नीचे आने के साथ ही फैंग जुझे सिर्फ कहता है मुझे माफ करना मुझे नहीं पता था कि कंडिसर करते हैं तुम अपनी विंग्स के कम से कम इस्तिमाल करने की कोस्ट करना कि अगर उन्हें पता चला कि तुम्हारे पास विंग्स के साथ चाथ बलेड़ एसन्स भी हो तो तुम्हें बिल्कुल नीच चोड़ेंगे और साथ तो वह काफी सारे एक्सपर्ट को भेजने के साथ ही तुम्हें जान से मालने की कोस्ट करेंगे अब दूतरी तरफ सावें भी इस बात को काफी अच्छी तरह से जानता था इसलिए वो फैंक जुंज की तरफ देखते वे उससे ग्रीट करते वे उससे कहता है मुझे माफ करना की मेरी वज़ से आपको इतनी तकलीफे जलनी पर ही और जहां तक रही इन विक्स की बाद तो मैं इसे छुपा कर रखूंगा और दूतरी तरफ वे नहीं पत्च जलेगा कि मेरे पास ब्लेड एसंस था अब इस बात को सुनने के बाद फैंक जो एक नोट कर देते हैं फिर सवें अपनी इस टोरिंग से कपड़ा निकाल क और अपनी विंग्स के एक्टिवीट करने के साथ ही फेट चैन से लड़ो तो अब मैं उसकी स्पीड को भी टकर दे सकता हूँ ये कहने के साथ ही हमारा ये पार्ट यहां पर एंड होता है अब अगर आपको एक्स्प्लेइन से न अच्छी लगए तो वीडियो को लाइक कर वोचिंग अब अगर अपने लाथ पर नहीं देगा तो एंड इसके नट पर आ रहा होगा